प्राणधार सुन्दर साथ जी मेरी आप सबसे प्रार्थना है कि वित्तक की सुलवात हम आज एक बार तार्तम के पाठ के साथ करेंगे निजनाम श्रीजी साहेब जी अनादी अक्षराद स्वतोब जाहर भहे सब्विद वतन से प्राणधार स्वतोब जी वर्शत है सदासत्थ के दात बिंति एक जुमल भा मोला के वाणी मेरे प्यूख के न्यारी जो संसार निराकार के पार थे तिन पार अंगोत कंठा अपजी मेरे करना विचार एशत्वाणी नियूँ जो इन सार में कई सत्थ्ख्षों में निर्ने क जब आहोँ इंदा खंड घर को ष्रेक्षरा तीद्भरतार आयो आनंदा खंड घर को स्रेय अक्षरा बुलिश्री प्राण Knights प्यारे के बुलिश्री स्द्गुरु Mाहाराज के प्राणेश्वर प्राणवल्लव अक्षरातीत धामधनी स्री राज्य की अपार कृपा सद्गुरु एवं मेरे सभे गुरु जन्नों के आशिरवाद से इस वर्स मैं पहली बार दो महव्यापी बितक की चर्चा करने जा रहा हूँ जो कि ये अधिक मास है जैसा कि शशांक जी ने कहा कि हमारे लिए एक सुआवसर है क्योंकि कई बार क्या होता है कि एक महिने की बितक में समय थोड़ा कम पड़ जाता है तो कभी कभी कटवती करने के चक्कर में कुछ महत्तुपूल प्रसंग छूट जाते हैं इस बार ऐसा नहीं होगा राजी की महर से कोई कटवती नहीं की जाएगी कोई भी प्रसंग नहीं छोड़ा जाएगा ऐसा मेरा विश्वास है तो आईए सुनर साथ जी अब हम बितक चर्चा की तरफ बढ़ते हैं बितक क्या है हमारे लिए क्यों है और किन परस्थेतियों में इसका आवतरन हुआ है यह तीन अत्यंत महत्यपूर्ण प्रसंग है किसी भी विशेवस्तू को समझने के लिए उसका इतिहास उसका सिध्धान्त और उसकी प्रासंगिक्ता यह तीनों विशेयों को जानना अवश्यक होता है कि सिध्धान्त क्या है एतिहास क्या रहा है कैसा रहा है और अईतिहासिक ग्रंथ तो बहुत सारे हैं पर आज के वर्तमान परिवेश में इसकी क्या प्रासंगिक्ता है क्या सांदव भिकता है यह हमारे लिए रेलिवेंट है की नहीं अर्थात प्रासंगिक है की नहीं कि यह दिन तीनों विशयों का उत्तर हां में आता है कि हम इसके एतिहास को भी जानते हैं इसके सिध्धान्त को भी जानते तथा मानते हैं और हमारे लिए वर्तमान में प्रासंगिक भी है तीनों उत्तर सकारात्मत में यह दे मिल रहा है तो समझ लिजे कि आप सही जगह पर हैं सही स्थान पर हैं तो बीतक को समझने के लिए भी इन तीनों प्रस्णों का उत्तर जानना आवश्यक है पहले ही जानते हैं कि किन परस्थितियों में वितक का अवतरन हुआ अथवा वितक का लेखन कार्य प्रारंब और समापन हुआ विक्रम संबत 1751 का समय सावन का महिना और तीज का दिन था इसको तृतिया भी कहते हैं और तीज के दिन महामतिजी समाधिस्त हुए समाधिस्त होने का तात्परिया मृत्ति वाली समाधि नहीं क्योंकि सुन्दर साथ में प्रचलन है कि कोई भी महापुरुस समाध से जाता है उनका तन छुटता है तो उनका दाहस असकार करने के जगह पर उनकी समाधि बनाई जाती है पर यहां उस समाधि की बात नहीं हो रही है यहां योग दर्शन की उस समाधि की बात हो रही है जब चित की समस्त वृत्तियों का निरोध हो जाता है और आत्मा स्वयम के निजशरूप तथा परमात्मा के स्वरूप को जान लेती है और एक अवस्था के बाद अपने अस्तित्यों को भी भूलकर परब्रह्म में स्वयम को लीन कर लेती है उस अवस्था को समाधी कहा जाता है योग के आठ अंगों में से एक अंग जिस तक पहुँचने के लिए अन्य सभी साथ अंगों का सहारा लिया जाता है उस समाधी की यहाँ पर बात की जा रही है कि महामती जीने समाधी ले लिए क्यों यूगल सुन तो उनके हिदय में विराजमान थे ही तो प्रश्ण होता है कि उनको ध्यान समाधी की क्या आवशक्ता हिदय में विराजमान तो है उनके द्वारा लीला भी हो रहे है जागनी की परंतु जागनी की लिला करते करते दूसरों को उस आनंद की तरफ बढ़ाते बढ़ाते महामती जी को अर्थात इंद्रावती जी की आत्मा को कहीं न कहीं यहां लग रहा है कि जिस आनंद में मुझे स्वयम भी डूबना था अब तक तो मैंने क्या किया हम वाने गायन तो करते हैं कई बार गायन किया है महामती जी को लग रहा है कि तुने अपने लिए तो कुछ किया ही नहीं और वास्ते लिखता भी यहीं है कि हमें दूसरों का कल्यान तो करना चाहिए जागनी तो करनी चाहिए परन्तु सर्व प्रथम अपनी आत्मा का जो करतव यह है वह अभी निभाना चाहिए तो महामती जी के द्वारा सत्रसो बारह के पस्चात अर्थात चोथे दिन की लिला के समाथ होने के पस्चात सत्रसो एक्यावन तक जागनी की लिला तो हुई इस बीच उनने हबसे के अंदर युगल सुरूप को अपने हुदय में बसाया भी पर सुन्दर साथ की जागनी के कर्तव्य को पूरा करने के दोड में सुन्दर साथ को जगाने के लिए जितनी भी परिश्रम की आउस्षिक्ता थी जितनी सेवा की आउस्षिक्ता थी उस सेवा में कहीं न कहीं इम्रावती जी की आत्मा जिस सुख में डूबना चाहती है उससे कहीं न कहीं वन्चित रह रही थे चुकि अक्षरातीत का हुदय तो प्रेम आनंद का अनंत सागर है उसमें से उन्हें अब तक कुछ बोदे ही प्राप्त हो पाई थी और इम्रावती जी की आत्मा अर्थात महामती जी की यहीं इच्छा थी कि मैं उसमें पूर्ण रूप से डूब जाओं और पूर्ण रूप से डूबने के लिए उन्होंने क्या किया समाधी लेली अब समाधी तो उन्होंने ले लेकिन सभी सुन्धर साथ को इस बात का पता नहीं है कि समाधी क्या होती है समाधी के अवस्था में कैसा अनुभव होता है या बाहियर रूप से वह योगी कैसा दिखता है जो समाधी ले रहा है तो संदर साथ को लगा कि स्रीजी ने पन छोड़ दिया अथवा श्री जी हमारे सामने से चले गए राज जी हमें छोड़ करके परमधाम चले गए और उन्होंने विरह करना शुरू किया अब संधा काल में स्री जी की समाधी भंग हुई उन्होंने देखा कि सुन्दर साथ तो मेरे आसपास बैठे हुए है और भूखे प्यासे दिख रहे हैं दुखे दिख रहे हैं रो रहे हैं आखों में आसु दिख रहे हैं तो स्री जी समझ गए कि मामला क्या है उन्होंने सु सुन्दर साथ को कहा कि आप मेरी तरफ से बिलकुल भी चिंतित ना हो और सभी लोग भोजन करके आ जाईए इस तरह से भोखे प्यासे मत रहिए अब सुन्दर साथ को खाया तो नहीं जाना था फिर भी चुंकि स्रीजी का आदेश था आदेश पालन करना भी आउशिक है अप सबसे जल्दी तो खिचड़ी ही बनाई जा सकती है तो कुछ सुन्दर साथ ने खिचड़ी वगरा खाई और वापस आकर के बैठ गए तब तक स्रीजी पुलह समाध ही ले चुके थे उनकी समाध ही लग चुकी थी अब फिर सुन्दर साथ को लग रहा है कि नहीं स्रीजी से तन छोड़ दिया और इस चीज के लिए हमें अपने से कुछ समय के लिए दूरू भेजा अब ऐसे में सुन्दर साथ जो उस तन को ही सब कुछ समझ रहे थे और समझों ही क्यों न क्योंकि जो कुछ भी उलिए प्राप्थ हुआ था वह तो उसी तन के माध्यम से ही प्राप्थ हुआ था कि किस तरह से उस तन की सेवा की थी किर और भाव ले करके सेवा नहीं की है सुम्रसाथ ने पर सेवा उसतन की ही हो रही न जिस तन में राज्जी बैट करके बीजा कर रहे हैं उसको ही साख्षात राज्जी का स्वरोप मान करके सेवा की जा रही है तो अब जिसके माध्यम से सब कुछ मिल रहा था सुन्दर साथ को लगा कि यह तन अब हमसे पोजल हो गया है अब विरहा की जो अवस्था होती है कहे जाती है कि वाने क्या कहती है विरहा गत रे जाने सोई जो मिलके बिच्छुरी होई जो मीन बिच्छुरी जलत है या गत जाने रे सोई वहाँ कुछ करना नहीं पड़ा देखिए एक अवस्था होती है दुख वाली और दुसरी अवस्था होती है वीरह वाली दुख में तो फिर ही कहीं न कहीं बुद्धी का कारिय चल रहा होता है पर वीरह की अवस्था में बुद्धी की कोई क्रिया नहीं चल रही होती है अब सुंदर साथ ने सोचा कि जब राजी भी हमारे बीच में नहीं तो हमें रहे करके क्या करना है और जिनका बहुत अधिक लगाव था जिनका प्रेम बहुत अधिक था उन्होंने तुरंट वही पर तन छोड़ दिया पर कुछ सुन्दर साथ ऐसे हैं जिनका प्रेम तो बहुत अधिक है पर चुकि राजी उस तन से अभी और सेवा लेना चाहते हैं इस वज़ा से राजी का आदे समझ करके वह अपने तन को नहीं प्याग पाते हैं नहीं छोड़ पाते हैं देखिए दुख में तन छोड़ देना बहुत आसान है फिर जितना मैं कह रहा हूं जितनी आसानी से उतना आसान भी नहीं है पर उस दुख को याद करते हुवे उस विरह में तड़कते हुवे जिवित रहना और रह करके फिर उसी के विशे में सोचते रहना और उसी की कारिय को करना ये और भी कठिन होता है और कुछ सुन्दर साथ को ऐसी जिल्मेदारी दी गई इस कर्तव्य के कारण ही कुछ सुन्दर साथ अपना तन नहीं छोड़ पाए जैसे केशवदास जी है लाल दास जी है और भी कई सुन्दर साथ है जिनके द्वारा आगे जागनी की लीला होनी है छठे दिन में अब चतुर्थी के दिन क्योंकि तीज के दिन ऐसा हुआ चतुर्थी के दिन प्रातह ब्रह्म्ह मुहर्त में लगभग पांच सवा पांच बजे के आसपास महर्या चत्रशाल जी को अंतह प्रेरणा होती है कि पन्ना जी में कुछ हुआ है कोई अन्होनी घटना हुई है अब उस समय चत्रशाल जी पन्ना जी में नहीं थे वो बाहर थे और उन्हें पन्ना जी पहुंचने के लिए केन नदी को पार करके आना पड़ता था केन नदी तो आप सभी जानते ही है पन्ना जी जब हम जाते हैं तो खजुराओं से जब हम रेल्वे स्टेशन चे उतरते हैं तब जाते ही रास्ती में एक नदी पड़ती है उसको करणावती भी कहा जाता है केन नदी को तो आज की तरफ फिल्टो नहीं था उस नदी में चत्रशाल जी अपने घोड़े को ले करके उस चत्रशाल जी के घोड़े का नाम सभी जानते हैं भले भाई भले भाई को ले करके अब चल दिये जैसे आज बारिश होर ही है इसी तरह से मुसलाधार बारिश हो रहे थी बारिश के कारण नदी का जल इसतर बढ़ा हुआ था बाड़ आई हुई थी नदी में चत्रशाल जी ने आओ देखा नहीं ताओ नहीं देखा बले भाई को आदेश दे दिया चलो और नदी में वो घुस गए अब उस बार में नदी के बार में कहीं कहीं ऐसा लग रहा है कि नदी घोड़े को भी बहा करके चत्रशाल जी सहित घोड़े को बहा करके ले जाएगी पर येन केन प्रकारेन चत्रशाल जी पार हो गए पंणाजी पहुँचे वहा का दिश्य देखा दूर से ही तो देखा ब्रंग चभुत्रे में कोई सुन्दर साथ के शरीर वहां पर है प्राणान्त कर चुके हैं कई सुन्दर साथ विरह की वियोग की अवस्ता में हैं वो दूर से ही समझगे की क्या हुआ हो सकता है वहां पहुचे स्री जी समाधिस्त है अभी बुलाते ही पुकारते हैं कि धांधनी में आपका छत्ता आपके सामने हूँ पर सेजिय आख नहीं खोलते कोई भी प्रतिक्रिया नहीं होती तो छत्रसाल जी ने अपनी तलवार को म्यान से निकाला अपनी कटार को और कहा कि जिस विजय तलवार ने आज तक सत्रू का खून बहाया है या यवनों का खून पिया है आज यही तलवार इसी तलवार से मैं अपने प्राणांत करने जा रहा हूं ऐसा कह करके वह स्वयम अपना ही प्राण घात करने जा रहे थे जिसको हम आत्म हत्या कहते हैं न उस वियोग में वह प्राण घात करने जा रहे थे इतने में स्रीजी की समाधी भंग हुई क्योंकि म क्या तुमने मेरी इतनी ही पहचान की है इस तन को ही तुमने सब कुछ समझा है अभी तुम्हारा यह समय नहीं आया है अब मैं मुल सुरूप की चित्मली में अपना समय व्यतित करने जा रहा हूँ मैं उनकी समाधी में डूबने जा रहा हूँ आगे की जागनी का कारिय और सुन्दर साथ की जिन्मेदारी मैं आपको सौप रहा हूँ अब आगे क्या होना है कि अब हुकमे द्वारा खो लिया अपने हाथ हुकम दिल मुमिन के आय के अर्स कर बैठे खसंद अब ब्रह्म मुलियों के द्वारा जागनी की निला होनी है चौथे दिन में एक तन को सारी की सारी शोभा थी पांचमे दिन में भी एक तन को सारी शोभा थी पर छठे दिन में समस्त ब्रह्म मुनियों को शोभा है जागनी कारिय करने का और उनमें सिर्दारी महाराजा च्छत्र साल जी को दे दिया और उनको अमिरूल मुमिनीन कहा गया ब्रह्म मुनियों में सिर्दार और उन्होंने क्या कहा कि अब आगे से मेरा इस्थान किसको देना ब्रह्भवानी को मुझे देखना है तो ब्रह्भवानी में देखना और सुंदर साथ के हरदय धाम में देखना इन दो स्थानों में मुझे ढोड़ना इस लौकिक तन से जुड़ने का प्रयास मत करना अब मैं समाधी लेने जा रहा हूँ इतना कहकर छत्रशाल जी को अपने पूरे जिम्यदारी सौप कर जैसा कि महामती जी कहते हैं कि साथ सौप्या स्री राज को जाहिर में स्री महाराज साथ सौप्या स्री राज को बातिन दिश्टी से तो सुन्दर साथ की जिम्यदारी किसके उपर है सब कुछ समानने वाले तो राजी हैं करने कराने वाले राजी हैं पर जाहिर में महराजा च्छत्र साल जी को सौप दिया और कहा अब हम धाम चलत है तुम रहो सावचेत आज अब तुम सावधान रहने का मतलब बाहर दृष्टी से नहीं कि अभीत के लिए तुम सावधान रहना अभी का मतलब आगी से जागनी की पूरी जिम्मेदारे जाग है अब आपको सावधान रहना है कि इस तरह से मार्ग मेर्देश दे करके स्रेजी पुनह समाधिस्त हुए उनका आदिश्था कि उस तन को मिहर राज्जी के उस तन को जूले पर विराजमान कर भी आ जाए और उनसे मिलने के लिए उनका दर्शन करने के लिए कोई भी ना आए पन्ना जी में भी एक परन्परागत रूप से यह बात प्रचलित है भले ही महमती जी ने अपने वित्तक में इसका वर्णन नहीं किया है पर वहाँ जहां हम प्रती दिन चित्वनी के माध्यम से भी दर्शन के लिए जाते हैं गुन्नट जी में या फिर शरक पूर्णी मामे तो लगबग दुनिया के किसी भी कोने में जो सुन दर्शात होंगे उनकी इच्छा होती है कि हमें पन्ना जी जाना है तो पन्ना जी में जानी वस इस्थान को समाधी तक कह देते हैं पर वो समाधी नहीं है जागनी ब्रह्मान का जो मूल मिलावा है उसको कोई समाधी कैसे कह सकता है वहां पर स्रीजी वर्तमान में भी विराजमान है आप सोचिए और इस बात को साबित करने के लिए मुझे ऐसा लगता है अच् इसी बात को साबित करने के लिए कि स्री जी साहिव अभी वहां पर जुले में विराजमान है मुझे लगता है कि परम्हन स्री गोपाल मनी जी अथा उस तन में को ब्रह्मा आत्माई जिनके द्वारा आगे कुछ समय के लिए जागनी का कार्य हुआ है सोचिए कि वहां 300 वर मं उनका नाम ही महा अवतार बाबा था जाता हैmeye कि अफ्ट कहता है कि महा जuarत किया और अलग अलग तरीके से वर्णन किया जाता हैти पर चलक meillä बारहसों वर्स भी मान करके तले जो कि नियुलतन उनकी बात जो कहीं मैंने पड़ी है तो जो संसार की योगी कि इतनी लंबे वर्स तक समाध्य लगा करके प्रकृती की मर्यादा को अपने वस्त में कर सकते हैं तो वहां तन क्यों अब तक नहीं हो सकता है योगी राज शिव के विशन में कहा जाता है कि वो पांच-पांच-थाजार वर्स समाध्य लगाया करते हैं तो सोचे है कि शिव जी जिसété भुक्ति करते हैं जिस प्रव्रम की वहाँ परवर्ण जिस तन में विराज्मान हो करके लीला कर रहा ह। वह तन क्यूं नहीं जीवित हो सकता। मुझे नहीं लगता कि इसमें किसी भी तरह से संका रखने की आउश्चा है। कि उसके बाद भी यह प्रसंद चलता आया है कि स्रीजी के समाधिश्ट उने के सत्रसों एक्यावन में समाधिश्ट हुए सत्रसों बावन तक भी वर्णन आता है कि समय समय में जब जब भी महाराजाद के सत्रसाल जी को विशेश पकार के मार्क दर्षन की आउसकत होती थी तो वह वहां त्हान इंप कर कि उसको ल T doga जाकर कि पालब कर दाउती लाए जाकर एक है अलएक सेवादार सुन्दर साद प्रंद मोली थे वो स्री जी से मिलते थे दर्शन करते थे एक दिन कहा जाता है कि कोई बुढ़िया थी कोई माता थी उनको पता चला वो भी पीछे-पीछे छिपते-छिपाते आए और आ करके स्री जी को प्रणाम करके कहा कि मेरे बेटी का विवाह नहीं हो रहा है अथमा विवाह होने वाला उसे बोल रहा हूं कि जो विभूति कि समाधी की अवस्था में दूब कर उस ब्रह्मानंद का रसपान कर रहा हो उसको इससे संचार में दो-चार स्वर्णमुद्रा के लिए जगाया जाया उसकी समाधी उस आनंद को भॉंग किया जाए तो उसको कैसा लगेगा बुरा लगना सभावी कि ए कि तो इसलिए श्री जी ने आदिश दिया कि इस मार्ग को अब पुरी तरह से बंद कर दिया जाए मेरे इस्थान पर ब्रह्भवाणी को पद्राय जाए ब्रह्भवाणी को रखा जाए जैसा उने आदिश दो पहले बिया ही था इसलिए उस स्थान को बंद कर दिया गया लेकिन गुम्मट जी में आज भी स्री जी विराजमान है जो कोई भी सच्चे हुदय से ब्रह्भवाणी पर बीतक पर और स्री जी पर पूर्ण इमान लाता है और पूर्ण रुप से समर्पित होता है ऐसे ब्रह्भवाणी को ऐसे ब्रह्मस्ष्टी को उनके दिदार होते उनके दर्सन होते उनका लाव उनके आनंद का लाव प्राप्त होता है अब ये तो मैंने आगे की बात बताई प्रसंद की अनुसार अब चौथे दिन अथा चतुर्थी के दिन ऐसा हुआ स्री लालनाह जी को ये आदेश प्राप्त हुआ कि आपको संपूर्ण घटना करम को लिखना है अर्थात बी तक लिखना है अब लालनाह जी हम क्यों कि ये तो पहली बार नहीं है कि हम भी तक सुन रहे हैं लालनाह जी कहां जोड़े थे स्री जी से कहां मिले थे फ्रथा नगर में पर फ्रथा नगर के उपहले क्या प्रसंगों के से लिखते हां हो सकता है कि कि किसी सुन्दर साथ से कुछ कुछ सुना हो पर स्री लालनाह जी को कही न कई ये संका हुई हो गए स्री जी ने कहा कि आपको नहीं लिखना है मैं ही तुम्हारे हुदय में बै तो वही शक्ति विरादमान होकर के से लालदास जी के द्वारा बितक लिखाती है अब हमें समझ में आया कि किन परिस्थेतियों में कब बितक ग्रंथ का आउतरन हुआ है का अगर सिद्धांत को समझेंगे आगे की चर्चा में और फिर आने वाले दिनों में क्योंकि लगबग 4500 के आसपास चूपईया हैं ऑनेक प्रकरण है अनेक प्रसंग है उन्ह सभी प्रसंगों की प्रसंगिकता वर्तमान समय में किस तरह से है उन्ह प्रसंगों को भी हम अपके व्यक्तिकत हित के लिए आपके परिवार के हित के लिए समाज के हित के लिए और क्योंकि वानि वितक तो केवल व्यक्ति के परिवार के गाउं समाज के लिए बात नहीं करती यहां वानि किसकी बात करती है संपूर्ण ब्रह्म्हांड को सुख देने की सुख सितल करू संचार कहती है बितक भी ऐसा यह विरोध सारी विश्व का है न विरोध सारी किसका गाओं का नहीं, समाज का नहीं, परिवार का नहीं पूरे विश्व का जो विरोध है उसको समाब्त करने का कारिय यह बितक करते है पर कैसे इस बितक को पढ़कर समझकर आत्मसाथ करते हुए इसमें दिये गए मार्ग पर अथवा ब्रह्म मुन्यों के श्रीजी के देवचंद्रजी के पदचिन्हों पर चलते हुए जब हम भी वाणी और बितक अर्थात निजा प्रकार को समाप्थ करने की हर प्रकार के विवाद को सुलजानी की शक्ति इस बिप्रक और वाणी में है तो प्रासंगीत्ता का पता हमें प्रते दिन के प्रसंग से पता चलेगा अब इतिहास का पता चला कि कि इन प्रसंगों में लिखा गया प्रासंगीत्ता का पता हमें धीरे-धीरे चलता जाएगा अब प्रस्ण यह है कि भी तक क्यों यह भी तो प्रस्ण था कि भी तक कि आव बच्चे बताएंगे कितने बेद है चार वेद है उपवेद कितने है उपवेद भी चार ही है चार वेदों का नाम सबको पता है न रिग यजो शाम और अथरववेद में क्या क्या आता है? आयुर्वेद, धनुर्वेद, गान्धरववेद और अर्थवेद, ये चार उपवेद हो गए, दर्शन है, कितने दर्शन है? छे दर्शन है, न्याय, वैसे शीक, सांख्य, प्रामानिक उपनिसद जिनको आर्श ग्रंथ कहा जाता है ऐसे ग्यारह उपनिसद प्रामानिक है और वैसे तो समाज में 108 उपनिसद है फिर 18 पुरान है अठारह उपपुरान है फिर व्याकरन की तरफ जाएंगे तरफ जाएंगे तो व्याकरन की अनेक ग्रंथ है चलिए उसको छोड़ भी देते हैं व्याकरन तो धर्मग्रंथ में नहीं आएंगे फिर भी धर्मग्रंथों की श्रेणी में तो इतने सारी हुए चार वेद चार उपवेद आठ हो गए छे दर्शन 14 हो गए ठेक है और 18 पु 108 ठेक है और इसके अलावा महाभारत रामायन फिर महाभारत में सही एक अंस जिसको गीता के नाम से समाज में प्रचारित किया गया है इस तरह से कते पक्ष में जाएंगे क्योंकि धर्मग्रंथों वह भी है ना कते पक्ष में इंजिल है जन्बूर है तौरत है कुरान है फिर गुरुग्रंथ साहिब है इदर सिख पंथ में तो इसे ग्रंथों की कोई सीमा नहीं है अब प्रस्ण यह था कि बितक की ही आओ सकता क्यों हम बितक की चर्चा क्यों करते हैं अन्य ग्रंथों की चर्चा क्यों करते हैं अन्य ग्रंथों की चर्चा क्यों नहीं करते हैं पर कैसे करते हैं? वाणी और बितक में समस्त ग्रंथों का सार नहीत है अभी आने वाले दिनों में जितने सुन्दर साथ आप यहाँ पर बैठे होगे हैं मुझे लगता है कि सायद प्रति वर्स हमने बितक सुना ही है जितने सरसावा के सुन्दर साथ हैं आप पहले वर्स से 2006 से ही पुरे भी तक सुनते आ रहे हैं या जो कोई यदि पहली बार भी तक सुन रहे हैं लेकिन भी तक के अलावा आपने किसी ग्रंथ को पड़ा हुआ है किसी और सिद्धान्द को आपने जाना है माना है और मैं वच्चन देता हूँ कि आप यह पुरा भी तक सुनते हैं शुरू से लेकर के आखिर तक तो आपको यह बात समझ में आ जाएगे कि हमने जिस सिद्धान्द को जाना है या माना है उसमें से वास्तविक्ता क्या है उनकी वास्तविक्ता का भी पता हमें भीतक की चर्चा में ही लग जाएगा कोई भी बात यहां पर बिना धर्म ग्रंथों के प्रमाण के नहीं की जाएगी ऐसा नहीं कि कोई नया सिद्धान शुरू कर दिया गया कई बार क्या होता है हम समाद में प्रचार प्रशार के लिए कई बार जाते हैं या फिर तभी ऐसे यात्रा कर रहे होते हैं किसी विश्यस प्रकार की वेश्बुसा होगी यदी तो आप से पूछा जाएगा कि आप कौन से धर्म को मानने वाले हैं क्योंकि धर्म ही पूछा जाता है तो जब आप कहेंगे कि मैं निजानन धर्सन अथा निजानन संप्रदाय का मानता हूँ या पूरी नहीं तक सुनेंगे तो आप जवाब दे पाएंचे जैसे आप हरीद्वार का प्रसंग सुनते हैं स्रीजी ने पहले कहा कि आप तो पूराने पुरा तन है आप अपना सिध्दान बताई लेकिन फिर बाद में स्रीजी किस तरह से उतर दिया तो ऐसे अनेइक प्रसंदों से हम इस बीतक की प्रासंगीता को सांधर विक्ता को जान सकते हैं अब प्रशन था कि क्यों हम बीतक के चर्चा सुनते हैं चुकि इस बात को थोड़ी गहराई से समझें वित्ती जब से होश समहालता है तभी से यदि थोड़ा सा भी सजग है थोड़ा सा भी सजग और सजग लोगों की संचार में कमी है जाग रहे हैं पर सजग लोगों की कमी है आख खुली है कान खुले हैं बुद्धी भी चल रही है पर कहां चल रही है जहां जितना भी चला है जाए निश्फल है वहां पर गुद्धी चल रही है तो सजगता की कमी है यहां सजगता की कमी कहने का क्या तात्परिय है कि हम सभी यंत्रवत चले जा रहे हैं यंत्रवत मतलब मशीन की तरह रोबोट की तरह चले जा रहे हैं कैसे जिस रोबोट के साथ क्या होता है उसको चार्ज करना पड़ता है और कमांड देने वाला जो वेक्ती होता है प्रोग्राम करने वाला जो प्रोग्राम उसमें एक बार की जाएगी वही रिपेट होती जाएगी एक बार चार्ज करो अन करो तो सेम प्रोसेशन का चलता रहता है और यंत्रवत भी मैं नहीं कहूंगा मनुष्य अधिकांच मनुष्य आठव की जन संख्या अभी लगबद दुनिया में पर इसमें से 25 से अधिक प्रतिशत जो मनुष्य के हैं वे सभी प्रशुवत चले जा रहे हैं प्रशु की तरह प्रशु का पूरा का पूरा फोकस किसमें होता है किसमें चार चीजे ना बच्चे बताएंगे आहार निद्रा भयमईतु नम्च समान में तत पशुभी नराणाम धर्मोही तेशाम अधिको विशेशो धर्मे नहीना पशुभी शमाना तो पशुभत क्या आहार निद्रा भय मतलब डर्ना और वन्च व्रिद्धिसंता नु अब मैंने पशुभत तो कहा लेकिन अधिकांच मनुष्य तो ऐसे हैं अधिकांच के हम में से भी अधिकांच मनुष्य ऐसे हैं जिनकी अवस्था कई बार प्रसुओं से भी निम्न स्थतिकी हो जाती है कैसे सुनने में कड़़ा तो है भूरा तो है पर वास्तविक्ता भी यही है जैसे एक शेर है हिंचक प्राणी है पर शेर तभी शिकार करेगा जब उसको खाना होता है यह ना पेट भराओ तो शिकार नहीं करेगा अब सामने से गुजर जाए शिकार नहीं करेगा आपने एसा कोई जानवर देखा है जो संग्रह करता होगा जानवरों में कोई आसा नहीं जो संग्रह करता है चीटिया संग्रह करती है पर मनुष्य का पूरा का पूरा ध्यान इसी तरह से संग्रह करने में ही होता है तो इसलिए कई बार मनुष्य प्रस्वों से भी निम्न स्रेणी में चला जाता है खैर अब आते वापस प्रसंग में तो जो भी सजग मनुष्य होता है वो सोचता है कि मेरी वास्तविक पहचान क्या है जिसको बीतक में क्या कहा मैं कौन हूं फिर मैं कहां से आया हूं एक प्रस्ण का उत्तर खोजता है तो फिर दूसरे और प्रस्ण की सामाधन एक साथ मील जाएगा ऐसा नहीं है एक कि खोजके साथ में दुसरे प्रशन इन प्रश्णों को अध्यात्म जगत के मूल प्रश्ण कहा जाता है कि को अहम कुटह आगतो असमी काच में शक्ति में कौन हुं में कहां से आया हूं मेरी शक्ति क्या है मेरी आत्मा का प्रियतम कौन है कहां है और क्या करता है कैसा है जिसको हम कहते ही परब्रम की लीला परवर्म का धाम परवर्म का स्वरूप उसकी उसका धाम उसका सोप और उसकी लिला कैसी है कहां है क्या करता है इन प्रशनों के समाधान की खोज से अध्यात्म की शुरुवात होती है आप किसी भी ग्रंथ की चर्चा सुन लिजे चाया भागवत सुनिये रामायर सुनिये महावारत सुनिये गीता का प्रवचन सुनिये किसी भी तरह से कि यदि उन प्रभचनों में इन प्रश्णों में से किसी भी प्रश्ण का समाधान नहीं है या कोई प्रश्ण ही नहीं है तो समझ लीजे कि वो चर्चा वो सत्संग व्यार्थ है फिर तो एक टाइम पास हो गया ना सुन रहे हम किसी की कहानी सुन रहे हैं कि फलाने देवतान फलाने राक्षिस को मारा फलाने राक्षिस को फलाने देवताने मारा उसको ऐसा वर्दान प्राप्ता क्या हो गया उससे क्या मिल गया जाहां अध्यात्म जगत के उन मून प्रश्णों का समाधान या उनसे संबन्दित बात नहीं हो रही है तो समझ लीजिए कि यहां पर अध्यात्म की कोई चर्चा नहीं हो रही है अब इन धर्मे ग्रंथों को जब हम देखते हैं जिनका मैंने नाम लिया वेद दर्शन उपनिशत आदी इन सभी ग्रंथों को आप सुरू से लेकर के आखिर तक खोजे डालेंगे तो इन प्रश्णों का समाधान नहीं मिलेगा कुछ-कुछ प्रश्णों का समाधान सांकेति रूप में मिलेगा यह मत समझना कि कुछ है इने उसमें वेदों में बहुत कुछ है सास्त्रों में दर्शन में उपनिशत में बहुत कुछ है पर तार्तम वाने की विशेषता यह है अथा बितक की विशेषता निजानन दर्शन में वाने वितक दोनों आ जाते हैं निजान उन सभी संकेतों को यह बीतक यह वानी खोलती है उजागर करती है जिससे की उसमें लिखी गई बातों को हम समझ पाते हैं अन्य था जब तक वानी भी तक आउतरण नहीं हुआ था तब तक ग्रंथ तो पहले से ही थे पर कोई भी जागरीत होकर के परव्रम के धाम सुरुप लिला के बारे में नहीं कह पाया कोई वेदों का आश्रे लेकर के वैदे ग्रंथों का आश्रे लेकर के रिशी मुनियों ने तपस्या किये उन्होंने क्या कहा न इती न इती ब्रह्म ऐसा भी नहीं है वैसा भी नहीं ह नासिका के अग्रमे ध्यान लगाया, किसी ने जीवा मूल में, जीवा के मद्यभाग में, कंट में, अलग-अलग इस्थान में ध्यान लगाया, उनको अलग-अलग प्रकार का अनुभें भें हुआ, पर वो अंदर से कहीं न कहिए जानते थे कि ब्रह्म का स्वरूप ऐसा तो नहीं है इसलिए न इती न इती उन्होंने कहा जिसको वाणी क्या कहती है वेद अगम कहें उल्टे पीछे नेत नेत कर गाया वेद में निगन सब्द नहीं है जो वईदिक ग्रंथ है जिनको उपनिशद कहते हैं उपनिशद आदी वईदिक ग्रंथों में उन रिश्यों ने न इती न इती कहे करके वर्णन किया अब ऐसा नहीं है कहना आसान है और ऐसा नहीं है कहने से हमें समाधन तो नहीं मिला ना कैसा है वहाँ भी तो बताना चाहिए रिशिमुन्य ने एक काम तो बहुत अच्छा किया ऐसा नहीं है कहने पर भी लोगों को बहुत लाभ इस तरह स हुआ कि यदि उन्होंने ऐसा नहीं कहा होता कि ब्रह्म ऐसा नहीं है ऐसा नहीं है अईसा भी नहीं है तो भूआ सकता है कि वे जीव उन्हीं चीजों में अटक करके रह जाते फसकर रह जाते इसलिए रिश्यों ने क्या किया कि कहीं उसमें अटक ने कि आव सकता नहीं ब्रह्म ऐसा भी नहीं है वह सकता है कि कि हो सकता है क्या मेरा तो पुर्ण विश्वास है कि ब्रह्म्हवाणी को जाहिर होना है भ dwell İş i am 2 होना था इसलिए पेले से राज्जी ने ऐसा माहन बना दिया कि हमें आसानी हो ऐसा नही campe कहा कर रिशीमुल्यों ने आदा काम तो कर ही दिया बस अभे हमें तो यह बताने के आँ सकता है कि कैसा है कि कैसा है ठीक है तो वो का स्वरूप कैसा है उसका धाम कहां है उसकी लीला कैसी है तो यह ब्रह्भुवानी की अथवा बीतक की आवसिक्ता तो क्यों का भी जवाब मिला कि इतिहास हमने जाना कि किन आवस्थाओं में आतरित हुआ उसकी सांदर विक्ता को हम जानते जाएंगे ठीक है और जिन तीन प्रष्णों की मेने बात कि थे उन तीन प्रष्णों का hana पूर्ण रुप से कब होगा जिस दिन हम वितक की चर्चा का समापन करेंगे तो गरी ब्रूप से हम कि इस सावन के महने में तो कि जहां तक मेरा विश्वा से यदिया तो नियमित रूप से आएंगे तो परवर्म के धाम सुरुप और लीला और इतना ही नहीं अध्यात्म जगत के सभी मुल प्रश्णों का समाधान जान पाएंगे अब केवल ब्रह्म को जानना तो उचित नहीं है केवल जानने का तो लाव नहीं है केवल जानने से लाव हुआ होता तो स्रीजी समाधिस्त क्यों होते हैं तो जानना उपयोगी है जानना उपयुक्त है पर उससे भी महत्तुपूर्ण है उसको पाना तो पाने के लिए क्या कर करना चाहिए वहाँ भी इसमें राष्टा चल करके दिखाया कि किस राहा पर चल करके हम उस बुर्ण को प्राप्त कर सकते हैं तो ऐसी कि इस बीतक की शुरुवात हम करने जा रहे हैं और इस बीतक में सबसे पहले लिखा है अथा तीनों स्वरूपों की बीतक लिखते ही ही है कि अथशब्द का अर्थ होता है अब और प्रयोग करने का कारण है अधिकार के अर्थ में किAmerican जाता है इसका भाव मंंगलाचरण से है कि अथव सब्ध मंगलाचरण से मंगलाचरण तो शमाझते हिए मंगल आचरण मतलब आगे जो हम करने जा रहे हैं वहां अच्छे प्रकार से हो अच्छी तरह से हो इसलिए कोई भी आर्ष ग्रंथ का आरध्य का ध्यान करता है पहले अपने आरध्य को याद करता है और ग्रंथ लिखने से पहले कहता है कि अब मैं ऐसा लिखने जा रहा हूं जैसे योग दर्षन को लिखने से पहले पतंजली मुनी ने भी ऐसा ही किया और योग दर्शन के सबसे पहले उन्होंने कहा अथा योग अनुशाशनम अब मैं योग की व्याख्या करने जा रहा हूं जो की अनुशाशन का भी सहे वेदान तर्शन में सबसे पहले क्या कहा अथा तो ब्रह्म हो जिज्यासा दूसरे सुत्रों का मिलाकर के भाव यह होता है कि अब मैं व्यास्मनी कह रहे हैं कि अब मैं उस ब्रह्म के विशय में बताने जा रहा हूं जिसकी जिद्यासा करने चाहिए जिसको जानने की इच्छा करने चाहिए क्योंकि जो जन्मादी इस्विश्टी के जन्म और नास होने का अर्था प्रारम होने का और समाथ होने का यह कारण है उसको जानने का हम प्रयास करेंगे तो जहां अथ सब्द आएगा, अथ के बाद जो प्रसंग आता है, उस प्रसंग का उस पूर्ए ग्रंथ में अधिकार रहता है, जैसे अथ योग अनुशासना माया, तो योग दर्शन में सुरू से ले करके आखर तक किसका अधिकार रहेगा? योग का वेदान्त दर्शन में अथा तो ब्रह्म जिज्यास है तो वेदान्त दर्शन को दूसरा नम क्या कहते हैं ब्रह्म सुत्र ब्रह्म को जानने का सुत्र इसी तरह से इसमें क्या कहा है अथर तीनों सरूपों की भी तक लिखते तो इस ग्रंथ में अधिकार किसका है तीनों सरूपों का अधिकार है कहने का मतलब यह है कि इस ग्रंथ में तीन सरूपों का वरणन किया गया है और साथ में अब ऐसा तो नहीं कि केवल तीनों स्वरूपों का वर्णन किया है वर्णन का मतलब ऐसा थोड़ी कि कि किसी भी वेक्ति की कहानी अकेली तो समाप तो नहीं होती है ना उसके साथ जितने जुड़ने वाले लोग है यह जिन जन इस्थानों में वो गए उन सब का वर्णन है तो इसलिए सभी का इसमें वर्णन है पर अधिकार किसका है यह बीपक किसकी है तीनों स्वरूपों की तो अथसब्द का जो प्रयोग है वो अधिकार के अर्थ में मंगला चरण के रूप में किया जाता है इसी का गुजराती अनुवाद अब को गुजराती में कहते हैं हवे तो वानी की प्रारम में क्या चोपाई हैं हवे पहला मोह जलनी कहूं बात आप परिक्रमा ग्रंथ पढ़ेंगे तो परिक्रमा ग्रंथ की पहली चोपाई क्या है अब अब कहूं रहे ना आप प्रगट वानी पढ़ेंगे तो प्रगट वानी की पहली चोपाई क पहले आप देखेंगे कि जैसे बित्तक में अथ है दर्शन इत्यादी में अथ है वेदों में ओम है और वाने में हवे अथवा अब से शुरूवात की गई है ठीक है तो अथ तीनों सुरूपों की बित्तक लिखते से ले करके बित्तक की शुरूवात हो गई अब तीनों सुर तो बसरी स्वरूप का वर्णन नहीं है हाँ प्रसंग आया है पर बसरी स्वरूप से ज्यादा चोपा यह तो ब्रज और राज के लिए है लेकिन यहां न ब्रज वाले स्वरूप से है न बसरी स्वरूप से है यहां पर तीन स्वरूप कहने का मतलब क्या है मल की स्वरूप स्री देव चंद्र जी हकी स्वरूप स्री प्राणाज जी तथा छठे दिन के लिला के प्रारम में जिस ब्रह्मनी के द्वारा जागने की लिला हुई सरवाधिक वह महाराजा छात्रसाल जी ऐसा इसलिए क्योंकि बितक के दूसरे प्रकरण में आप इसका प्रमान पाएंगे इसमें क्या कहा है कि तीन स्वरूप की बितक जनम से लेकर सो कहूं आगे सयनों ए चर्चा सब उपर पहले तो जनम से लेकर बितक की बात की है फिर क्या कहा गया है सोई सरत कुरान में लिखी 120 बरस 4, 5 और 6 दिन तब जाहर होगे अरस तो 120 बरस की लिला भी गटित होनी चाहिए 300 रूप में और 4, 5 में 6 दिन की लिला भी गटित होनी चाहिए तो 120 बरस प्रारम होते हैं 1638 से और 1758 तक 1159 में श्री जी समाधिस्त होए उसके बाद आगे 7 साल तक 120 बरस की लिला महराजा 16 साल जी के द्वारा चलती गई तो 14 दिन की लिला के प्रतिनी धित्व स्री देव चंद्र जी सद्गुरू धनी स्री देव चंद्र जी पाच sinister की लिला के प्रतिनी नित्व के रूप में श्रेजी महामती जी और छठी दिन के लिला का प्रतिनिरित्व करने वाले महाराजा छत्रशाल जी तो इन तीन शुरूपों की बीतक का इसमें वर्णन है बीतक का मतलब केवल घटना करम नहीं है बीतक मतलब कथा नहीं है हैं बहुत शारी जग पर मैं देखता हूं आजकल Facebook में या सोचल नेंट्रोरकिंगग साइट में बीतक कथा वितक कथा ऐसा कहते जाते हैं कथा मतलब तो एक तर ह sé काहानी हो गई काहानी नहीं है बीतक को वृत भी कहा जाता है व्रित और जीğ 110 किसको कहते हैं पता है देते तब तक तो व्रित नहीं होता अगर उस पॉइंट से एक मिलीमीटर भी पहले आप छोड़ रहें तो वह सरकल ने वह एक लाइन है एक रेखा है बले वह वक्र रेखा हो ठीक है पूरा जब टच होता है तो उसको व्रित कहते हैं इसी तरह से बितक की सुरुवात कहां से होती है दूसरे प्रकरण में महा कारण से अब कहूं फेर के न मूल मिलावे की बितक तो मूल मिलावे से सुरुवात होके वापस मूल मिलावे में जागरित होने तक की घटना क्रम को बितक कहा जाता है जिसमें इस ग्रंत की अंदर मिल मिलावे की बितक से लेकर के छठे दिन की लिला का वर्णन है साथ में दिन में क्या होना है उसका भी वर्णन तो है संकेतिक रूप में और परम नहमें जागने की विशाय में भी बताया गया है तो आप कुल मिला के देखेंगे तो पूरे साथ दिन की लिला का इस फंतल में वर्डन है वह तो कोई भी ध्रम ना पाले कि उसमें बस्री मलकिन स्वाल ही पैदा नहीं होता इसलिए हमना था कि विक्रम संबद 1638 श्रीदेवचनर जी के जन्म से ले करके महाराजा छत्रसाल जी के द्वारा जो जागनी की लिला हुई उसके साथ वर्स गिन करके 1758 तक हमें मानना पड़ेगा और यही 300 रूप है चौथे, पाँचवे और छठे दिन की लिला में स्रीदेवचनर जी, स्रीप्राणडा जी और महाराजा छत्रसाल जी इन तीनों स्वरूप की भी तक हम सुनने जा रहे हैं अब कल की जो चर्चा है क्योंकि अभी तो हमने एक भी चोटाइश शुरू नहीं की है भी तक किन परस्थितियों में अवतरित होई कि उसको हमने जाना कि भी तक ही हम क्यों सुनते हैं उसको भी हमने जाना अब कल की चर्चा में हम सुनेंगे कि भाविष्य पुराण में जो भाविष्य वारे लिखिय गई थी भाविश्यपुराण का मतलब तो समझते हैं न एक ग्रंद है जिसमें भाविश्य में क्या होगा ऐसा भूत काल में ही लिख दिया गया था कि परब्रह्म इस संचार में आने वाले ही जब आएंगे तो कैसी परस्थिती होगे किन परस्थितियों में इस संचार में परब्रह्म ब्रह्म मुनियों के साथ में आएंगे तो उस भविश्य पूरान के कथन को हम जानेंगे और उसके बाद परम्ध हमें किस तरह से प्रेम में संबाध हुआ और इस संचार में ब्रह्मात्माओं के आने की भूमिका कैसे बने, ऐसा क्या हुआ कि ब्रह्मस्रिष्टियों को यहां आना पड़ा, ऐसा क्या हुआ कि ब्रह्मानन्द में लीन रहने वाले ब्रह्मस्रिष्टियां, इस असत जड़ दुख के संचार में आई, इस प्रसंग को को हम सुनेंगे कल आज के लिए क्योंकि समय समाप्थ होता है इस आज की चर्चा को हम यहीं पर समाप्थ करेंगे कल आने वाली पहली चोपाई को आज हम दोर आते हैं ठीक है भविश्य पुराण में राजा कहे जुगचार वचन जो है व्यास के ताको करो विचार ताको करो विचार बुलेश्री प्राण नाथिप बुलेश्री सत्मुरू महाराज प्रणाप जे प्राण भर सुन्दर साथ जे इतने वर्षा में आप सब आये हैं